जय श्री राम, जय bageshwar dham. शुक्रवार का दिन शुक्र ग्रह का दिन माना जाता है, जो कि लग्जरी का ग्रह होता है। जिन लोगों को अपने जीवन में सुख समृद्धि की आवश्यकता होती है, उनका शुक्र ग्रह मजबूत होना बहुत ही आवश्यक होता है। शुक्र ग्रह की कृपा होगी तभी आपको सुख समृद्धि प्राप्त होगी। जिस भी व्यक्ति का शुक्र ग्रह बलवान होता है, ऐसा व्यक्ति जो भी कार्य करता है, खासकर धन संबंधी जो भी कार्य करता है, तो उसमें निश्चित ही उसे लाभ प्राप्त होता ही रहता है। शुक्र ग्रह के ही अच्छे होने से जीवन में आकर्षण, सम्मोहन बहुत ही दुगनी तेजी से बढ़ता है, जिससे सभी लोग आपसे आकर्षित होते हैं। आपको मैं बता दूं कि जिस भी व्यक्ति के जीवन में प्रेम की कमी होती है, कोई भी व्यक्ति उसे पसंद नहीं करता है, तो ऐसे में उनका शुक्र ग्रह खराब होता है। इसलिए शुक्र ग्रह का बलवान होना बेहद आवश्यक है, जिससे सभी लोग आपको पसंद कर सकें और जीवन में धन संबंधी सभी समस्याएं मिट सके। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे खास प्रयोग के बारे में जिनको करने से शुक्र ग्रह बलवान होता है और जीवन में लग्जरी वाली सभी चीज़ें आकर्षित होती ही चली जाती है। लेकिन उससे पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें और सनातन धर्म को आगे ले जाने में हमारी मदद करें। तो दोस्तों, आपने खुद ने भी ऐसा कई बार देखा होगा, ऐसे कई लोगों को देखा होगा जो कि कार्य बहुत कम करते हैं लेकिन उनके पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती है। जिस भी चीज़ की वे कामना करते हैं या पाना चाहते हैं वह पा ही लेते हैं। उनके जीवन में प्रेम की भी कोई कमी नहीं होती है। और ख़ासकर देखा जाए तो ऐसे व्यक्ति का शुक्र ग्रह बलवान होता है, तो ऐसा व्यक्ति धोखेबाज भी हो जाता है, क्योंकि शुक्राचार्य जो थे वो असुरों के गुरु थे। जिस व्यक्ति का शुक्र मजबूत हो, ऐसे व्यक्ति को जीवन में सुख की, समृद्धि की कोई कमी नहीं होती है। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि अगर आपके जीवन में सुख की कमी है, समृद्धि की कमी है, प्रेम की कमी है, तो इसका मतलब यही है कि शुक्र ग्रह आपका खराब है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, दोनों आंखों के बीच जहां पर बिंदी लगाई जाती है या तिलक लगाया जाता है, जिसे हम तीसरी आंख भी बोलते हैं, वहां से ही आपके जीवन में शुक्र ग्रह बलवान हो सकता है। इसमें आपको किसी भी तरह की पूजा पाठ करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। आपको केवल इतना ही करना है कि शुक्रवार के दिन, आपको शुक्रवार के दिन ही इसे शुरू करना है, इसका खास ध्यान रखें।
शुक्रवार के दिन आपको इलायची लेनी है। सभी के घरों में रसोई घर में आसानी से आपको इलायची मिल जाएगी। इलायची को लें और उसे जलाएं। उसे जो कालिख निकलेगी, जलने के बाद जो राख निकलती है आखिरी में, उसमें थोड़ा सा घी मिलाकर रोज़ रात को शुक्रवार के दिन आपको अपनी तीसरी आंख वाली जगह पर या जहां आप तिलक लगाते हैं, बिंदी लगाते हैं, उस जगह पर इलायची की राख का तिलक करना है और फिर आपको सो जाना है। रोज़ रात को आपको इस प्रयोग को करना है, एक भी दिन छोड़ना नहीं है। जैसे ही आप ये उपाय करना शुरू करेंगे, आप खुद देखेंगे कि आपको सपने में धन से जुड़े हुए कई समस्याएं ठीक होती हुई नज़र आने लगेगी। और जब आपको सपने में ऐसे दिखने लगे कि आपकी धन संबंधी परेशानी दूर होने लगी है, मिट रही है, धन की समस्याएं दूर हो रही हैं, धन का जीवन में आकर्षण हो रहा है, तो बस आप समझ जाएं आपका उपाय काम करने लगा है। तो बस यही आपको ध्यान रखना है कि रोज़ाना आपको इस प्रयोग को करते जाना है, बीच में रोकना नहीं है। दूसरी चीज़ आप ये कर सकते हैं कि शुक्रवार के दिन आप पानी की बोतल ले लें और उस बोतल को देखते हुए श्रीम बीज मंत्र का आप जाप करें। श्रीम बीज मंत्र माता लक्ष्मी का बीज मंत्र होता है। ये बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है। इस मंत्र का खास प्रभाव शुक्रवार के दिन ही होता है। आपको पानी को देखते हुए कम से कम आधे घंटे तक श्रीम बीज मंत्र का आपको जाप करना है। आप चाहें तो इसे लिख लें या फिर आप गूगल पर भी देखेंगे, कहीं पर भी आपको ये लिखा हुआ मिल जाएगा। नोट कर लें या फिर याद कर लें। ओम क्रीम श्रीम ह्रोम ह्रीम एम गंग फ्रॉम दम भ्रूम ध्रूम हलीम श्रीम श्रोम धम हम राम यम श्रीम तम। इस मंत्र का जाप आप सिर्फ शुक्रवार के दिन ही करें, आपको रोज़ करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। आप सिर्फ शुक्रवार के दिन करें, आपकी सभी परेशानियां हैं, जो भी समस्याएं हैं वो समाप्त होती चली जाएंगी। बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है ये, आप कहीं पर भी शुरू कर सकते हैं। आप चाहें तो अगर किसी व्यवसाय वाली जगह पर हैं, नौकरी वाली जगह पर हैं, आप कहीं भी सोने जा रहे हैं तो आराम से आप इस मंत्र का जाप कर लें। इसमें कोई पूजा पाठ की आपको आवश्यकता नहीं है, बस मंत्र का जाप करें पानी को देखते हुए और उसके बाद आप उस पानी को पी जाएं और पीकर सो जाएं। आपका शुक्र ग्रह बहुत ही मजबूत हो जाएगा, सभी समस्याएं समाप्त हो जाएगी। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो जिससे आप शुक्र ग्रह को मजबूत कर सकते हैं और दुनिया में सुख संपत्ति को बहुत ही आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar.